आज मैं आपको बताऊंगी कि मैं Japanese white eggplant के बीज किस तरह से सेव करती हूँ। आप देख रहे हैं कि ये बैंगन सफ़ेद नहीं रहा, बल्कि पक के पीला हो गया है और मैं हाथ लगा के महसूस कर सकती हूँ कि ये बहुत सख्त हो गया है, जिसका मतलब ये है कि ये अब तैयार है कि इसके बीज हम बना लें। मैंने तीन बैंगन तोड़े हैं और इन तीन बैंगनों का मैं seed बनाऊंगी। मैंने एक प्याले में पानी ले लिया है और अब मैं बैंगन के मोटे मोटे टुकड़े काट रही हूँ। आप देख रहे हैं कि बीज बिल्कुल पक गए हैं। मैं इनको तीन चार घंटे के लिए पानी में भिगो दूंगी। बैंगनों की दूसरी किस्में जैसे पर्पल बैंगन है, जामनी रंग के बैंगन हैं, ये हम पानी में अगर एक दो दिन भिगो दें तो भी आ, कुछ गड़बड़ नहीं होती। लेकिन जब सफ़ेद बैंगन के बीजों को हम ज़्यादा देर के लिए, एक दिन दो दिन के लिए पानी में भिगो देते हैं तो ये बड़े मशी से हो जाते हैं। आ, मतलब उनका एक पल्प सा बन जाता है जो कि अच्छा नहीं लगता। बैंगन के ये टुकड़े पाँच घंटे तक पानी में रहे हैं और आप देख रहे हैं कि आ, मैं अपने हाथ से बीज अलग कर रही हूँ तो बग़ैर किसी कोशिश के ये बीज अलग हुए चले जा रहे हैं।
और इसी तरह से हम बैंगन के दूसरी किस्मों के बीज भी बिल्कुल इसी तरह से हम उनको सेव कर सकते हैं। अब ये बीज अलग हो गए हैं इस टुकड़े से और ये जो बाकी वेस्ट बचा है इसको मैं वर्मी कंपोस्टिंग बिन में डाल दूंगी, जिससे कि वर्म्स इसको खा के तो कंपोस्ट में तब्दील कर देंगे। अब मैं इन बीजों को तीन चार बार अच्छी तरह से धो लूँगी ताकि इसके साथ अगर कोई रेशे लगे हुए हैं या कुछ है तो वो सब बिल्कुल साफ़ सुथरे हो जाएं। मैंने इन बीजों को पानी से निकाल के तो एक अखबार पे फैला दिया था और ऊपर पंखा चला दिया था। ये काफ़ी हद तक खुश्क हो गए हैं, लेकिन ये पूरी तरह से खुश्क नहीं हुए हैं। इनमें अब भी काफ़ी नमी मौजूद है। और अगर हम इन बीजों को इसी तरह से स्टोर कर देंगे तो इस पे फंगस का, फफूंदी का और कीड़ों का हमला हो जाएगा, जिससे कि वो बीज को खा जाएंगे और बीज हमारा ज़ाया हो जाएगा। अब सवाल ये है कि हमारा बीज मतलूबा हद तक खुश्क हुआ है या नहीं है, तो इसका एक एक आम सा तरीका ये है कि अगर हम बीज को लेके अपने दांतों तले दबाएं तो उसके अंदर से, बीज के अंदर से मॉइस्चर इतना कम हो जाना चाहिए कि उसके जब दांतों तले दबाएं तो टूटने की कड़क से आवाज़ आए। मतलब ज़ाहिर है बैंगन का बीज तो छोटा सा है, आ, इतनी बड़ी आवाज़ तो नहीं आ सकती, लेकिन वो आप महसूस कर लेंगे कि एक शार्प सी आवाज़ होगी। अब मैं आप आ, को ये भी बताना चाहती हूँ कि अगर आप Japanese white eggplant के पौधे ख़ुद लगाना चाहते हैं और ये बीज आप हासिल करना चाहते हैं तो आप ऑर्गेनिका पाकिस्तान पे इस, इन बीजों का ऑर्डर दे सकते हैं। आपकी सहूलत के लिए मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑर्गेनिका पाकिस्तान वेबसाइट का लिंक भी दे रही हूँ।